कहानी है एक छोटे से शहर सूरजपुर की, जहाँ एक खुशहाल परिवार अपनी ज़िंदगी में मशगूल था। वह परिवार अपने काम और खुशियों में व्यस्त था, लेकिन एक ऐसी बात थी जो उनके जीवन को अंधेरे में ढकेलने वाली थी, जिसका उन्हें जरा भी अंदेशा नहीं था। सूरजपुर के एक शांत इलाके में रहने वाले इस परिवार में पति, पत्नी और दो छोटे बच्चे थे। घर के काम में उनकी मदद के लिए पिछले पाँच सालों से एक घरेलू सहायिका माया काम कर रही थी। माया अपने काम में निपुण और विश्वसनीय थी। कम से कम परिवार ने तो ऐसा ही सोचा था, ऐसा ही सोचा था, पर यह अंधा भरोसा उनकी सबसे बड़ी गलती बन गया। कुछ महीनों से परिवार के सदस्य बार बार बीमार पड़ने लगे। बच्चों को पेट दर्द और कमज़ोरी की शिकायतें होती रहती थी। डॉक्टर के पास जाने पर वे एक दूसरे से पूछते कि आखिर क्या गलत हो रहा है। पहले तो इसे मौसम का असर समझा गया, लेकिन जब इलाज से भी फ़र्क नहीं पड़ा तो परिवार के मुखिया अभय अभय ने सोचा कि कहीं इसके पीछे कुछ और कारण तो नहीं है। एक रात जब सब सो रहे थे, अभय ने अपनी पत्नी रमा रमा से इस चिंता का ज़िक्र किया। रमा ने भी इस बात पर गौर किया। गौर किया कि सिर्फ़ उनकी ही नहीं, बल्कि उनके बच्चों की भी सेहत बिगड़ रही है। अभय ने अपने शक को पुख्ता करने के लिए घर के किचन में एक गुप्त कैमरा लगाने का निश्चय किया। उन्होंने सोचा कि अगर वाकई किसी तरह की गड़बड़ी हो रही है तो यह कैमरा उसकी सच्चाई उजागर कर देगा। अगले ही दिन माया सुबह आई और हमेशा की तरह काम में जुट गई। माया का हरकतें कैमरा में रिकॉर्ड होती रहीं। पहले कुछ दिनों तक तो सब सामान्य लगा, लेकिन पांचवें दिन पांचवें दिन जो कैमरे में कैद हुआ, उसने अभय और रमा के होश उड़ा दिए।
कैमरे में दिखा कि माया आटा गूंथने के लिए पानी की बजाय एक घिनौना तरीका अपना रही थी। वो अपने पेशाब का इस्तेमाल कर रही थी। यह नज़ारा देखकर अभय और रमा सन्न रह गए। जिस व्यक्ति पर उन्होंने भरोसा किया था, उसी ने उनकी सेहत के साथ खिलवाड़ किया था। वह फ़ौरन पुलिस के पास गए और माया के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने माया को तुरंत गिरफ़्तार किया और जब माया से पूछताछ की गई तो उसने कबूल किया। कबूल किया कि वह यह सब परिवार से बदला लेने के लिए कर रही थी। उसका कहना था कि उसे लगता था कि अभय और रमा उसके साथ कठोर व्यवहार करते हैं, उसकी मेहनत की कद्र नहीं करते। इसी गुस्से और बदले की भावना ने उससे इस घिनौनी हरकत पर उतार दिया। माया ने यह भी कबूला कि उसे यह करने का कोई पछतावा नहीं है। यह घटना केवल एक परिवार की कहानी नहीं है, बल्कि एक बड़ी सीख है, एक बड़ी सीख है हमारे समाज के लिए। यह हमें सोचने पर मजबूर करती है कि हमें अपने सहायकों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए। हमें यह समझना होगा कि हर रिश्ते में एक सीमा और सम्मान की ज़रूरत होती है। घर के अंदर के भरोसे और सतर्कता के बीच संतुलन बनाना बेहद ज़रूरी है। यह कहानी हमें यह याद दिलाती है कि अगर हमें किसी पर शक हो तो उसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। जो परिवार को शक हुआ, उसने सच्चाई सामने लाई। लेकिन कितने ऐसे लोग होंगे जो किसी स्थिति में कुछ कर नहीं पाते। अगर आपको यह कहानी चौंकाने वाली लगी तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल स्टोरी फॉर यू को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसी ही जागरूक और हैरान कर देने वाली कहानियाँ देख सकें। क्या आपको लगता है कि परिवार ने सही किया? अपनी राय हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।